रविवार को नापपुर के जी आरपी टीम ने तड़के सुभा लगबग तीन बज़े के करीब नापपु स्टेशन पर बिहार कतिहार से फरार दो आरोफियों को हिरासत में लिया है इन दोनों ही आरोफियों पर एक तरफा प्यार में महिला पुलिस कॉंस्टेबल की गोली म मार कर हट्या करने का आरोफ है प्राप्त जनकरी के नुसाल शनिवार रात बिहार के कटिहार के पुलिस अधिकारी जितेंदरिकुमार ने फोनकर जी आरोपी पुलिस निरख्शक मनीशद काशिक को फोन कर सूचित किया कि उनके थाने के एक महिला कॉंस्टेबल की गोली मार कर हत्या की गई थी जिसके कुल 7 आरोपी थे उनमें से 5 आरोपी को हिरासत में ले लिया गया है मगर 2 आरोपी फरार होने में कामियाब हो गये ऐसी जानकारी मिलने के बाद पुलिस निरक्षक से संबदित ट्रेन की तलाशी लेने के लिए बताया गया जिसके बाद पुलिस ने जुयारपी टीम की मदद से दो अलग अलग टीम गठित की और उनके द्वारा ट्रेन की तलाशी ली जिसमें जुयारपी ने फरार दोनों आ के चकर में गोली मार कर हत्या कर दी थी। संपर्क करांथी थी। प्लाटफाम नंबर 3 पहाटे तीन वस्ता रविवरी सकाडी तीन वस्ता पोच लित्या वेला शर्वा ट्रेंचे जे फोटो प्राप्त होते त्या वरों त्यानना ताबेद घेतले लाहे त्या मदे आमहलाशी महिती मेली आहे कि सदर आरोपी याननी त्यान्चे एकाचना वहे हसन अर्शद 27 वर्ष और सज्यात सुफी 23 वर्ष रहनार मोसंडा जिल्ला कटी हार याननी दिनांक 9 फेबरुरारी 2023 रोजी थील महिला इन बीसी नुज के लिये ख्लिश भादवाच के साथ अकसाअ अंसारी की रिबॉर्ट